नमस्कार, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. एक सौ उनचास साल के बाद गुरु जब धनु राशि में आएंगे 29 मार्च को और यहाँ पर रहेंगे 22 अप्रैल तक। लेकिन अभी शनिदेव धनु राशि में विराजमान है और आज तड़के 2:48 पर केतु भी धनु राशि में आ चुके हैं और यहाँ पर 23 सितंबर 2020 तक बने रहेंगे शनि और केतु की युति। और इसका प्रभाव आप सभी राशियों पर क्या पड़ेगा ये तो हम बतलाएंगे ही, और साथ ही ये भी बतलाएंगे कि अगर आपके राशि पर इसका बुरा प्रभाव है तो बचने के लिए क्या करें। वैसे हम हर राशि के राशिफल के साथ ही बतला देंगे, आप प्लीज़ ध्यान से वीडियो देखिएगा। केतु जिसे पापी ग्रह की संज्ञा प्राप्त है और राहु की तरह ही छाया ग्रह है, लेकिन वैदिक ज्योतिष में इनका एक विशेष महत्व है। हालांकि इनका कोई अपना भौतिक अस्तित्व नहीं है, हमेशा वक्र गति से चलते हैं। और केतु के गोचर की बात करें तो ये प्रत्येक 18 महीने में अपना राशि परिवर्तन करते हैं और गोचर के दौरान निश्चित परिवर्तन लाने की क्षमता भी रखते हैं। और ये परिवर्तन अब होने जा रहा है, यानी हो चुका है। और धनु राशि में उत्तरा आषाढ़ा नक्षत्र से अपना गोचर शुरू कर लिए हैं। और धनु राशि केतु की उच्च राशि है, इसी कारण यहाँ उच्च का केतु कहलाएगा। और केतु तर्क, बुद्धि, ज्ञान, वैराग्य और कल्पना का कारक है। तो आइए मेष राशि की बात करते हैं। मेष राशि केतु आपके भाग्य के स्थान पर चलेंगे, उच्च के हैं, भाग्योदय होगा। लेकिन शनि केतु की युति पिता के भाव में रहेगा और आपके कमर पर इसका प्रभाव रहेगा, यानी बैक पेन जैसी समस्या हो सकती है। पिता के भी स्वास्थ्य पर आपको ध्यान देना है और आर्थिक क्षेत्र में संभल कर कदम आगे बढ़ाइएगा, वरना नुकसान हो सकता है। धन का लेन देन में या निवेश में सावधानी रखें। लंबी दूरी की यात्रा कर सकते हैं। काले तिल का दान जरूर करें। वृषभ राशि, शनि की ढैया चल रही है और केतु आपके मृत्यु स्थान पे है। ऊपर से शनि के साथ की युति दुर्घटना कराएगा। सावधान बने रहना है, आपको सावधानी रखना है। कोशिश करें कि इन डेढ़ सालों में अपने परिवार के साथ एक ही गाड़ी में सफर ना करें, अलग-अलग करें। स्वास्थ्य पर ध्यान दें, किसी भी तरह की लापरवाही मत कीजिएगा और डॉक्टर के संपर्क में बना चल, बने रहें। वाहन चलाते समय पूरी सावधानी रखना है, नशे में गाड़ी ना चलाएं। साथ ही आर्थिक क्षेत्र में भी असर दिखेगा। बात करते हैं मिथुन राशि की।
पत्नी के घर में शनि और केतु की युति बनी हुई है, इसलिए आपको अपनी पत्नी के स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। वैवाहिक जीवन में थोड़ी कठिनाइयाँ दिख रही है, जीवन साथी से मनमुटाव हो सकते हैं और उनका सम्मान करें इनसे बचने के लिए और उनकी भावनाओं को समझने का प्रयास करें। बिना मतलब के शक ना करें। पति संबंधी विवाद भी पैदा हो सकते हैं और पैतृक संपत्ति को लेकर थोड़े यहाँ पर विवाद होने की संभावना है। व्यापार में भी थोड़े से यहाँ परेशानी दिख रहे हैं। गणेश जी की स्तुति करें, बचे रहेंगे, उन्हें दुर्वा अर्पित करें। कर्क राशि, छठे भाव में शनि और केतु की युति बनी हुई है और यहाँ पर कार्यों में रुकावट दिख रही है। सफलता पाने के लिए संघर्ष ज़्यादा करना पड़ेगा। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां आपको परेशान कर सकती है, स्वास्थ्य पे ध्यान दें और बेवजह अनावश्यक वस्तुओं पर खर्च ना करें। सोच समझकर धन का खर्च कीजिए और किसी से बात करने के समय शालीनता दिखाइए। अपशब्द का प्रयोग मत कीजिए, वरना अनावश्यक रूप से वाद विवाद में पड़ सकते हैं। हनुमान चालीसा का पाठ नित्य दिन करें। सिंह राशि, पंचम भाव में शनि केतु की युति बुद्धि और विद्या एवं संतान को दर्शाने वाला भाव, इसलिए यहाँ पर धन के मामले में संभल के रहना है। किसी शख्स पर ज़्यादा भरोसा ना करें। प्रेम जीवन में भी विवाद संभव है और लव पार्टनर को ऐसी कोई बात नहीं बताएं या नहीं करें जिससे उनका दिल दुखे। केतु के प्रभाव के कारण बुद्धि थोड़ी आपकी डिस्टर्ब यहाँ पर हो सकती है। अपने बच्चों का खास ख्याल रखें। भैरव देव के मंदिर में काला ध्वजा अर्पित करें, साथ ही केसर का तिलक जरूर लगाएं। नित्य प्रातः स्नान करने के बाद। कन्या राशि, चौथे भाव में शनि और केतु की युति है और यह सुख वृद्धि और बंधु का संबंध बतलाता है भाव, और ये केतु शनि की युति पारिवारिक जीवन में अपनी बुरी नज़र बनाए हुए है। यानी कि आप अपने घर गृहस्थी पर ध्यान दें, गृह क्लेश संभव है, काम का बोझ रहेगा, अधिक व्यस्त रहिएगा और निजी जीवन को कम समय दे पाइएगा। कभी ऐसा भी हो सकता है कि घर की खुशियों खुशियाँ जैसे नदारत सी हो गई है, मानसिक तनाव भी परेशान कर सकती है। ऐसे में असंतोष का भाव भी आ सकता है। केसर या हल्दी का तिलक नित्य प्रातः लगाइए। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि आपकी कुंडली से तीसरे भाव यानी पराक्रम के भाव में केतु शनि की युति है। आपके लिए शुभ फल लेकर आया है और आपको हर क्षेत्र में सुखद परिणाम मिलेगा। नौकरी में प्रमोशन, अच्छा अवसर मिलने से आपकी जॉब में परिवर्तन भी हो सकता है। धन लाभ के तमाम आपको अवसर मिलते रहेंगे, साथ ही साथ इनकम बढ़ेगा। आपका जो बोलने का तरीका है वो लोगों को प्रभावित करेगा और छोटी यात्रा आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। इसमें विदेश भी जा सकते हैं। वृश्चिक राशि, धन भाव में केतु और शनि की युति है। आर्थिक क्षेत्र में धन की हानि हो सकती है। अपशब्दों के कारण किसी से झगड़ा हो सकता है। पारिवारिक जीवन में भी चुनौतियां जैसी संभावना है, गलतफहमी हो सकती है और अपनों से दूर भी रहना पड़ सकता है। खर्चे बढ़ेंगे, जीवन में आ रही परेशानियां मानसिक तनाव भी देगा। तो ऐसे में स्वास्थ्य का ध्यान रखें, किसी को पैसे उधार ना दें, ना ही लें और नीले फूल का दान करें। केसर या हल्दी का तिलक नित्य प्रातः जरूर लगाइए। धनु राशि, शनि की साढ़े साती चल रही है छाती के ऊपर और लग्न में बन रहा है शनि केतु की युति। स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिए, कोई पुराना बीमारी पुनः जन्म ले सकता है और परेशानी में भी डाल सकता है। आपके आसपास के लोगों को किसी प्रकार की समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है। वैवाहिक जीवन से दूर रह सकते हैं। महामृत्युंजय मंत्र का जप करना आपके लिए लाभकारी रहेगा और आप सोना धारण कीजिए जिससे केतु का शुभ परिणाम मिल सके। शनि चालीसा का पाठ रोज शाम में जरूर कीजिए, आराम मिलेगा। अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि कुंडली में यह बारहवें भाव में केतु और शनि की युति आपके लिए कष्टकारी है। आर्थिक क्षेत्र में भी हानि दिखती है और खर्चों में तेजी आएगी। विदेश यात्रा कर सकते हैं। बच्चों के स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिए। कार्य क्षेत्र में भी बाधा दिख रही है। किसी कानूनी काम में मत पड़िए, अन्यथा जेल हो सकती है। परेशानियों के कारण आपको मानसिक तनाव भी रह सकता है। आप तनाव को अपने ऊपर हावी ना होने दें। आप रंग बिरंगे कंबलों का दान करें। दुष्ट लोगों से सावधान रहने की आपको आवश्यकता है। केसर का तिलक जरूर लगाइएगा। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों, इनकम के स्थान पर, लाभ के स्थान पर केतु शनि की युति है और ये बहुत शुभ है। करियर में सफलता मिलेगी, नई नौकरी मिलने की प्रबल संभावना है। साथ ही साथ प्रमोशन होगा, व्यापार में उन्नति होगी। व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए आपके पास ढेर सारे अवसर आएंगे और केतु का आशीर्वाद से आपको अनेक माध्यमों से धन की प्राप्ति होती रहेगी। विद्यार्थियों के लिए खास, आपको पढ़ाई में थोड़ी दिक्कत आएगी। सीनियर्स लोगों से सावधान रहिए, अपने काम से ही मत, मतलब रखिए और इस समय अगर आप केतु का रत्न लहसुनिया धारण करते हैं तो अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों, आपके लिए यह गोचर कर्म भाव में रहेगा, पद प्रतिष्ठा का लाभ होगा। केतु की इस भाव में उपस्थिति आपके लिए अधिक हालांकि अनुकूल नहीं है। आर्थिक क्षेत्र में लाभ मिलने के योग हैं। धन की बचत में आप सफल रहिएगा। कई स्रोतों से धन जीवन में आता रहेगा और कार्य क्षेत्र में कभी कभार आपका मन दुखी हो सकता है। इस दौरान आप मन में निराशा का भाव भी ला सकते हैं। आपके ऊपर काम का दबाव भी रहेगा। आप निजी जीवन को कम समय दे पाएंगे। पारिवारिक जीवन में आप अपनी माँ के स्वास्थ्य पर ध्यान रखिएगा। इस समय अगर आप तिल के तेल का दान करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही आप केसर या हल्दी का तिलक नियमित तौर पर जरूर लगाइए, आपके लिए अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आ रहा है प्लीज़ LIKE और सब्सक्राइब कीजिए, SHARE कीजिए। कमेंट में हर हर महादेव लिखना मत भूलिएगा। धन्यवाद।